तो भाई लोगों शायद अब हमको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं कि जो नई यूनिफिकेशन के बाद चैंपियनशिप आएगी उसका डिजाइन कैसा होगा, Roman Reigns and Brock Lesnar के हाथ में वो कैसी लगेगी, क्योंकि शायद वो ऑलरेडी हो चुकी है लीक। Vince McMahon की सैलरी जानकर आप लोग थोड़े से हैरान हो सकते हो। कोडी रोड्स के आने के लिए WWE ने ऑलरेडी चेंजेस करने शुरू कर दिए हैं और Brock Lesnar TV पर क्या देखते हैं यार। तो गाइस हर बार की तरह काफी सारी बातें होने वाली हैं इस वीडियो के अंदर, बस आप लोग वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं।
Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
सबसे पहले गाइस हम लोग एक अनफॉर्चुनेट न्यूज़ के साथ जो है आपको शुरुआत करते हैं। और guys Scott Hall, Razor Ramon, किसी भी नाम से आप लोग उनको जानते हो, WWE hall of famer. Guys उनको लगातार तीन हार्ट अटैक्स आए हुए हैं, जिसकी वजह से उनकी जो कंडीशन है इस समय वो अच्छी नहीं चल रही। मतलब ये अचानक से हुआ, इसके पीछे रीजन था कि उनके हिप में उन्होंने कुछ तो सर्जरी वगैरह करवाई हुई थी, जहां पर ब्लड क्लॉट हो गया जो कि लूज हो गया था, और इस वजह से जो है उनको जो है तीन बार अटैक्स आए हैं। मतलब मल्टीपल हार्ट अटैक्स किसी को आना किसी के लिए भी सही नहीं होता, और इस समय जो कंडीशन है ऑब्वियसली स्कॉट हॉल की बिल्कुल भी सही नहीं है। तो ये एक चीज़ आपको बतानी थी मुझे। उम्मीद करते हैं, प्रे करते हैं कि वो जो है जल्दी से रिकवर कर जाएं, क्योंकि सही नहीं लगता भाई। और स्कॉट हॉल के साथ ऐसा मतलब अचानक से ऐसा सुनने में आता तो लगता है एक तरीके का झटका सा लगता है। तो स्कॉट हॉल के साथ जो है ये प्रॉब्लम चल रही है इस समय। अगर आपको ऊपर कंस्ट्रक्शन, ये जो आवाज़ है कंस्ट्रक्शन की है, तो भाई उसको थोड़ा सा इग्नोर करना। लेकिन उम्मीद करते हैं, प्रे करते हैं कि स्पीडी रिकवरी हो स्कॉट हॉल की और वो एकदम से फिट एंड फाइन हो जाए बिल्कुल पहले की तरह। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ और बात करते हैं Big E के बारे में। Big E के बारे में भी आपको पता है कि उनको जो है इंजरी हो गई उनके नेक में, उनकी नेक ब्रेक हो गई। लेकिन अच्छी बात यह है कि उनको सर्जरी की जरूरत नहीं है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो जल्दी से वापस आ जाएंगे। लेकिन गाइस प्लान्स रिवील हो चुके हैं Big E के क्या थे Wrestlemania 38 के लिए। और गाइस WWE न्यू डे का मैच प्लान कर रही थी, जहां पर न्यू डे की पूरी टीम होती, मतलब कि Xavier Woods, Kofi Kingston and Big E, और अगेंस्ट जो टीम होती वो थी Ridge Holland, Sheamus and Butch की, बुच मतलब पीट डन। तो WWE जो है ये वाला six man tag team match plan कर रही थी। अब अगर, अगर आप लोग ये सोचो कि भाई एक्जेवियर वुड्स तो है ही नहीं, तो मैं आपको बता दूं ऑलरेडी लाइव इवेंट के अंदर एक्जेवियर वुड्स ने कंपीट करना शुरू कर दिया है। तो इसका मतलब कि WWE इस वाले प्लान को लेकर चल रही थी, बट क्योंकि अब Big E इंजर्ड हो चुके हैं, वो टेलीविजन के ऊपर आएंगे नहीं, तो उनका रेसलमेनिया के अंदर मैच भी नहीं होने वाला। देखते हैं WWE क्या फिगर आउट करती है, बट ये कोई मेजर प्लान भी नहीं था वैसे Big E के लिए। कहाँ अभी से कुछ टाइम पहले उनके पास WWE championship थी, तो ये प्लान्स तो ये भी आ रहे थे कि भैया जॉन सीना को शायद वो फेस कर सकते हैं, जॉन सीना आकर Big E को ओवर कर सकते हैं, बट Big E तो चैंपियन ही नहीं है, तो भाई जॉन सीना के आने का तो कोई सीन है नहीं। और वैसे भी जॉन सीना के बारे में तो मैं आपको ऑलरेडी अपडेट दे चुका हूँ कि इस साल रेसलमेनिया को लेकर उनका भाई कुछ भी आता पता नहीं है। नेक्स्ट स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और बात करते हैं उस चेंज के बारे में जो कि शायद WWE ने ऑलरेडी करना शुरू कर दिया है, क्योंकि वो प्रिपेयर कर रहे हैं कोडी रोड्स को WWE में आने के लिए। अब गाइस आपको पता है कोडी रोड्स का जो फिनिशर है वैसा एक सेम फिनिशर, बस उसका नाम अलग है, रेकनिंग, वो यूज करते हैं डेमियन प्रीस्ट। और गाइस इस हफ्ते जो मंडे नाइट रॉ का एपिसोड था, जब फिन बैलर के ऊपर आकर अटैक किया डेमियन प्रीस्ट ने, तो वहां पर उन्होंने अपने फिनिशर का यूज नहीं किया, बल्कि उन्होंने जो है power bomb, crucifix power bomb लगाया हुआ था। तो इससे शायद WWE हमको ये हिंट कर रही है कि WWE ऑलरेडी चेंज लाना शुरू कर रही है, क्योंकि वो नहीं चाहती कि कोडी रोड्स जिस फिनिशर का यूज करें वो सेम फिनिशर पहले से कोई बंदा यूज कर रहा हो। आपको याद होगा, एग्जांपल के थ्रू ही बता देता हूँ कि जब कैरन क्रॉस आने वाले थे शो के ऊपर, मेन रोस्टर के ऊपर, तो क्योंकि निकी क्रॉस का नाम पहले से क्रॉस जैसा था तो WWE यहाँ पर कुछ चीजें सेम नहीं रखना चाहती थी और इसलिए उन्होंने जो है निकी को ऐश बना दिया क्रॉस से, जबकि वहां पर सी था और वहां पर के था, क्रॉस में भी डिफरेंस है। तो WWE ये चाहते हैं कि कोडी रोड्स अगर आ रहे हैं तो फिर भाई जो उनका फिनिशर है वैसा फिनिशर डेमन प्रीस्ट यूज ना करें, और शायद इसकी वजह से WWE ये चेंज कर रही है। अब हो सकता है ये सिर्फ एक स्पेकुलेशन भी हो, ये हो सकता है ये सिर्फ एक रूमर ही हो, इसके इससे ज़्यादा कोई मतलब ना हो। बट हाँ, सारी चीज़ें कल होने वाली मंडे नाइट रॉ के ऊपर ही डिपेंड करती है कि क्या वहाँ पर कोडी रोड्स आते हैं, और अगर आते हैं तो हम लोग मान सकते हैं कि हाँ ये वाली जो रिपोर्ट है वो एक्चुअल में सच साबित हुई है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और बात करते हैं the beast Brock Lesnar के बारे में। अब ये जानने में तो आपको इंटरेस्ट होगा बड़ा कि Brock Lesnar की डेली लाइफस्टाइल क्या है, वो क्या करते हैं। अब उतना तो हम नहीं जान सकते, लेकिन एक इंटरव्यू के अंदर Brock Lesnar से ये जरूर पूछा गया कि भाई तुम TV देखते हो, और अगर TV में TV देखते हो तो क्या देखते हो। तो Brock Lesnar का आंसर बड़ा, बड़ा इंटरेस्टिंग था। उन्होंने देखो मैं TV वगैरह देखने का ना कोई ज्यादा बड़ा फैन नहीं हूँ। आपको पता है अमेरिका के अंदर सुपर बॉल कितना ज्यादा पॉपुलर है। उन्होंने कहा मैं उसको भी देखता हूँ लेकिन बीच में छोड़ के चले जाता हूँ। फिर उन्होंने ये भी कहा कि मैंने यूएफसी के अंदर इतना कंपीट किया हुआ है, लेकिन कभी मैंने ऐसे यूएफसी में क्या चल रहा है मैंने चीज़ों को कैचअप नहीं किया। हाँ अगर कभी कभी मुझे थोड़ा बहुत देखना होता है तो वो यूट्यूब को देख लेते हैं। मतलब ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा सुन के, भाई एक यूट्यूबर को अच्छा लगेगा ना सुन के कि Brock Lesnar यूट्यूब देखते हैं। <laughs> तो फिर उन्होंने आगे ये भी कहा कि हाँ उन्होंने कुछ बहुत पुरानी जो नाइनटीन नाइन्टीज़ के आसपास की चीज़ें उनको बताया, जिसमें उन्होंने फ्रेंड्स का नाम लिया, वो उसको देखते हैं। बाकी Brock Lesnar TV देखने में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। वैसे मैं भी TV देखने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, तो क्या मैं भी Brock Lesnar हूँ? ज़्यादा बोल दिया। खैर जो है जो भी है ये है, Brock Lesnar TV वगैरह को ज़्यादा नहीं देखते और वो यूट्यूब में थोड़ा सा अपना टाइम बिता लेते हैं। वैसे बाकी उनको फार्मिंग करना, बुचरिंग करना, इन सब चीज़ों में थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और बात करते हैं Vince McMahon के बारे में। अब Vince McMahon की ऐसे करोड़ों अरबों की कंपनी है, तो आप लोगों को ये जानने में भी इंटरेस्ट होगा ना कि उनकी सैलरी कितनी है। तो गाइस उनकी जो सैलरी है इस साल की वो रोमन रेंस से कम है। हाँ रोमन रेंस से कम है। <laughs> आप सोचोगे ये क्या है, तो Vince McMahon की जो बेस सैलरी है वो दो मिलियन डॉलर है और रोमन रेंस की तो भाई ये आप कह सकते हो वन थर्ड के आसपास भी नहीं है। अब आप लोग सोचोगे ऐसा कैसे हो सकता है, तो ऐसा इसलिए हो सकता है कि Vince McMahon जो है अपनी सैलरी से पैसे नहीं कमाते, वो WWE के प्रॉफिट से पैसे कमाते हैं। हाँ लेकिन क्योंकि वो कंपनी के सीईओ हैं तो एक, एक पद तो है ना उनका कंपनी के अंदर, तो उस, उस पोजिशन के ऊपर जो बेस सैलरी है उनकी वो दो मिलियन डॉलर है। दो मिलियन डॉलर इंडियन रुपीज में होते हैं, आप लोग कह सकते हो लगभग पंद्रह करोड़ रुपए के आसपास। तो अगर आप लोग देखो कि अगर आप सिर्फ कंपनी को चलाने वाले हो, मतलब आप कंपनी के मालिक नहीं हो, तो फिर आप इतने पैसे अर्न कर सकते हो WWE जैसी कंपनी से। हाँ जो कंपनी का असली मालिक होता है जो कि Vince McMahon है, क्योंकि वो सीईओ होने के साथ साथ खुद कंपनी के ओनर भी हैं जो कि ओन करते हैं WWE को, तो इस वजह से जो है उनकी जेब इतनी भरी रहती है। बाकी अगर सिर्फ कंपनी के मालिक होते तो फिर शायद उनको प्रॉफिट जो है वो इतना ना होता, क्योंकि WWE के प्रॉफिट से ही Vince McMahon की जेब में अच्छा खासा मोटा प्रॉफिट जाता है। तो ये यहाँ पर सीन है। हाँ निक खान के बारे में आपको बताया था, वो भी ज्यादा पीछे नहीं है, 1.2 मिलियन डॉलर, यानी कि Vince McMahon के ऑलमोस्ट आधे। तो आप देख सकते हो कि इससे ये भी पता चलता है कि भाई जो ऑन स्क्रीन टैलेंट है उनकी वैल्यू ज़्यादा है कंपनी के अंदर। एक कंपनी का सीईओ उतने पैसे नहीं कमा रहा जितना WWE का एक नॉर्मल सा सुपरस्टार, मतलब एक एवरेज मिड कार्ड वाला सुपरस्टार कमा लेता है। तो भाई इतनी ज़्यादा पैसे हैं WWE के अंदर, अगर मूड हो ऐसे जाने का तो फिर आप सोच सकते हो इसके बारे में। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और बात करते हैं कल होने वाली मंडे नाइट रॉ के बारे में। कल का जो रॉ का एपिसोड है उसके अंदर सीन बनने वाला है तगड़ा वाला, क्योंकि कल कोडी रोड्स का रिटर्न हो गया फिर नहीं, वो चीज़ हमको पता चलेगी। लेकिन गाइस WWE ने कुछ चीज़ें अनाउंस कर दी, जैसे कि केविन ओवेंस जो है स्टोन कोल्ड का जो उन्होंने कहा था ना कि हाँ भैया मैं तेरे को देखने आ रहा हूँ कि वो शो के अंदर, उसके ऊपर रिस्पॉन्ड करने वाले हैं। मतलब पहले केविन ओवेंस ने बोला, उस पर केविन उस पर स्टोन कोल्ड ने रिस्पॉन्स किया, अब केविन अब स्टोन कोल्ड की बात पर केविन ओवेंस रिस्पॉन्स करेंगे। इसके अलावा आर के ब्रो का एक सेलिब्रेशन भी होने वाला है, मतलब टैग टीम चैंपियनशिप जीती है ना भाई अभी दोनों भाई लोगों ने, तो उसके ऊपर वो सेलिब्रेशन करेंगे। देखते हैं वो सेलिब्रेशन कौन रून करता है। और बाकी तो रॉ के एपिसोड में चीज़ें हाल फिलहाल में इंटरेस्टिंग ही चल रही हैं, तो कल की रॉ तो डेफिनेटली मिस नहीं कर सकते क्योंकि रेसलमेनिया का सीजन है और इस टाइम रॉ मुझे तो एटलीस्ट काफी इंटरेस्टिंग लग रही है। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ और रेसलमेनिया के कार्ड का क्या सीन चल रहा है उसके बारे में हमको रेसल बोर्ड्स की तरफ से एक अपडेट मिलती है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि जो नाइन मैचेस हैं वो ऑफिशियल रेसलमेनिया के लिए हो चुके हैं, जिसमें इंक्लूड नहीं है केविन ओवेंस और ऑस्टिन का मैच। और यहाँ पर एक्सपेक्टेड ये है कि सात और मैचेस WWE रेसलमेनिया के लिए अनाउंस करेगी। और जो बड़ी बात उन्होंने यहाँ पर लिखी है, the biggest domino yet to fall is Seth Rollins for obvious reasons, यानी वो ये कह रहे हैं कि अभी एक बड़ा धमाका ना सेथ रॉलिंस के बारे में भी WWE करने वाली है। एंड ऑब्वियस रीजन है कि सेथ रॉलिंस अभी तक रेसलमेनिया के लिए बुक नहीं हुए हैं। तो ये वाले ट्वीट से अब एक्सपेक्टेशन है यार कि सेथ रॉलिंस का क्या होने वाला है, मतलब उनका रोल क्या होगा रेसलमेनिया के लिए। एक तरफ लगता है कि आ, क्या वो यूनिफिकेशन वाले मैच के अंदर इन्वॉल्व होंगे, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर क्या वो कोडी रोड्स के लिए जाएंगे, और अगर ऐसा भी नहीं है तो फिर क्या है सेथ रॉलिंस के लिए। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। लेकिन आप मान सकते हो कि पंद्रह सोलह के आसपास जो है मैचेस होंगे। और अच्छी बात यह है कि रेसलमेनिया में दो टू नाइट्स की है, तो एक नाइट के ऊपर थोड़ा मजा, उसके बाद थोड़ा सा ब्रेक, और उसके बाद नेक्स्ट नाइट के ऊपर और मजा। तो ये चल रहा है WWE का रेसलमेनिया का सीन और सेथ रॉलिंस की कहानी यहाँ से देखना जो है काफी इंटरेस्टिंग होगा। हम चलते हैं गाइस हमारी आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। और जब से हमको ये बात पता चली है कि टाइटल यूनिफिकेशन का मैच होगा, तब से आपको पता रूमर ये आ रहा है कि WWE एक नई चैंपियनशिप को इंट्रोड्यूस करने वाली है WWE के अंदर। अब वो चैंपियनशिप क्या है, कैसी है, उसके बारे में सिर्फ हमको ये थोड़ा सा पता चलता है कि शायद हो सकता है WWE वो पुरानी वाली बिग गोल्ड वाली वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप लेकर आ जाए, शायद WWE का वैसा प्लान हो। बट गाइस अभी रिसेंटली क्या हुआ, WWE जो है Wrestlemania 38 के लिए कुछ एक्सटीरियर शूट्स वगैरह कर रही है और उसके अंदर WWE एक प्रॉप का यूज कर रही है शायद अपनी वीडियोस के लिए या फिर किसी भी चीज के लिए। और गाइस वो चीज क्या है अब आप लोग देख सकते हो इसमें यहाँ पर आपकी स्क्रीन के ऊपर किसी बड़े ट्रक के ऊपर भाई इस चीज को लेकर जाया जा रहा है। और अगर आप इस चीज को देखो तो ऐसी कोई बेल्ट WWE के अंदर तो पहली बार एग्जिस्ट करती नहीं है। और यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप। तो यहाँ पर शायद इससे हमको ये पता चल रहा है कि WWE की नई चैंपियनशिप आने वाली है, वो बात सही है। WWE की वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप आने वाली है, वो बात भी सही है। लेकिन जो डिजाइन है वो शायद यहाँ पर डिफरेंट है, क्योंकि इस डिजाइन के साथ जो हमको चैंपियनशिप देखने को मिल रही है। अब ये चीज डिसअपॉइंट कर सकती है बहुत सारे लोगों को, कर रही होगी, क्योंकि हम तो एक्सपेक्ट कर रहे हैं बिग गोल्ड वाली चैंपियनशिप बेल्ट WWE लेकर आए। लेकिन यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो WWE की जो अभी चैंपियनशिप है वहां पर जो यहाँ पर नीचे जो ये जो ऐसे कटा हुआ निशान होता है WWE का, उसमें रेड कलर होता है, जो कि शायद अब WWE ऐसा प्लान कर सकती है कि रॉ ब्रांड को रिप्रेजेंट करे, और सेम चैंपियनशिप स्मैकडाउन के ऊपर भी होगी, सिर्फ अंतर इतना होगा क्योंकि वो ब्लू ब्रांड है तो ये जो एक कटा हुआ चीज है, वो जो स्लाइस जैसा बना हुआ है वो रेड कलर का नहीं, वो ब्लू कलर का होगा। और इस तरीके से दो चैंपियनशिप हो जाएंगे, एक WWE चैंपियनशिप जो कि नीचे से रेड वाले ऐसे स्लाइस के साथ होगी, और दूसरी जो कि होगी ब्लू ब्रांड के ऊपर, और शायद उसका नाम हो सकता है वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप, क्योंकि यहां पर वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन ही लिखा हुआ है। अब अगर एक्चुअल में ये वाली बेल्ट आ रही है तो मैं सच में डिसअपॉइंट होऊंगा, क्योंकि एक्सपेक्टेशन हमने वो बिग गोल्ड वाली बेल्ट की लगाई हुई है जो कि सच में काफी ज्यादा ऐसे प्रेस्टीजियस लगती है, और उसके बदले अगर WWE सेम डिजाइन के साथ यार दूसरी चैंपियनशिप उतार दे, सिर्फ कलर का अंतर हो, तो भाई ये तो वही हो गया WWE चैंपियनशिप और universal championship, Raw women's championship और स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियनशिप। मतलब चलो रॉ स्मैकडाउन का तो समझ में आता है, वुमेन्स चैंपियनशिप का वो सिमिलर है, कोई बात नहीं, लेकिन यार मेंस डिवीजन के अंदर क्योंकि पहले चीजें अलग होती थी तो फिर ये वाला डिजाइन के साथ यार मजा नहीं आएगा। बाकी आप क्या कहोगे इसके ऊपर, क्या ऐसा डिजाइन आना चाहिए? अब इस प्रॉप का WWE यूज करे तो शायद यूनिफाई करके ये वाली चैंपियनशिप आ सकती है, फिर कुछ हो सकता है। बाकी आपके क्या थॉट्स आप लोग मुझे बताना। लेकिन गाइस फिलहाल ये वाली वीडियो देखी, अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट और नोटिफिकेशन बेल को आप लोग ऑन कर सकते हो। And see you guys in my next video.